If you are working mom और बिजी मॉम तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है। इसमें मैं आपको एक ऐसा प्रीमिक्स शेयर करूंगी जिससे आप 10 मिनट में कोई भी अपनी मील बना सकते हैं। Not only this, I will share dates and dry fruit laddoo and many more. So please watch this video till end.
तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं Dal puri premix की। Dal puri premix बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी उड़द की दाल ली है। ये स्प्लिट उड़द दाल है। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके की होती है। अब क्योंकि हम Dal puri premix बना रहे हैं तो हम इस दाल को वॉश नहीं करेंगे, लेकिन एक किचन टॉवल से कवर करके इसकी इम्प्योरिटीज़ को इस तरीके से हटा देंगे। दाल को मैंने मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर दिया है। अब हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डाल देंगे, जैसे नमक, मिर्च, हींग, जीरा पाउडर, सूखा धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, अमचूर पाउडर। लेकिन जो इसमें मेन एक मसाला जाएगा वो जाएगा सौंफ पाउडर। और आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये डालना इसमें टोटली ऑप्शनल है। सूखा धनिया पाउडर तो इसमें जाएगा ही, साथ में थोड़ा सा सूखे धनिए के सीड्स भी डाल दें अगर आपके पास हैं तो। So this is the saunf powder. अगर आपके पास सौंफ पाउडर नहीं हो तो आप डायरेक्ट सौंफ भी डाल सकते हैं। अब बस सारे मसाले डालने के बाद इस दाल को हम पीस लेंगे मसालों के साथ। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Dal puri premix बनके हो गया है तैयार। अब आप इस Dal puri premix को कम्प्लीटली ठंडा कर लीजिएगा, क्योंकि मिक्सी में पिस के ये थोड़ा सा गर्म हो जाता है। और एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिएगा। और जब भी, भी आप बहुत जल्दी में हो या ऑफिस से आए हों तो आप फटाफट से ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कुछ भी पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इस Dal puri premix से किस तरीके से पूड़ियाँ बनानी है। एक मिक्सिंग बोल में मैंने डाला है एक कप गेहूं का आटा और अब मैं डाल रही हूँ आधी कप सूजी। अब जो हमारी खाने वाली चम्मच होती है ना, तो मैं चार से पाँच चम्मच भर के जो हमने Dal puri premix बनाया है ना, वो इसमें डाल दूँगी। आटे और सूजी के हिसाब से इसमें हम डाल देंगे नमक, क्योंकि दाल में तो हमने नमक डाला ही था। थोड़ी सी डालेंगे अजवाइन हाथ से क्रश करके। अब इसमें डाल देते हैं थोड़ी सी कसूरी मेथी, उसको भी हाथ से रब करके डाल देते हैं। इन सब ड्राई चीज़ों को हाथ से एक बारी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मोइन के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून ऑयल। ऑयल को भी इस आटे में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बस नॉर्मल पानी से इसका एक सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। आटा हम सॉफ्ट ही लगाएंगे क्योंकि हमने इसमें डाली है सूजी और दाल, जो कि पानी को एब्जॉर्ब करती है। जब हम इसको रेस्ट पे रखेंगे ना तो आटा अपने आप थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। तो आटा मैंने कुछ इस तरीके का सॉफ्ट लगा लिया है। अब हम इसको कवर करके कम से कम दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं।
तो बस जैसे हम रेगुलर पूड़ियाँ बनाते हैं ना, उसी तरीके से इसकी हम पूड़ियाँ बना लेंगे। अब बस जैसे हम रेगुलर पूड़ियाँ बनाते हैं ना, उसी तरीके से इसको हम ऑयल में फ्राई कर लेंगे। और इन पूड़ियों में आपको दाल की कचौड़ी का टेस्ट भी आएगा। साथ में आपको अगर आप मथुरा आगरा को बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे ना बेड़मी पूड़ी मिलती हैं, जिनको कि बेड़ई भी बोला जाता है, उनका भी टेस्ट आएगा। और ये बहुत ही खस्ता बनेंगी। तो देखिए पूड़ी कितनी अच्छी फूली है। तो इसी तरीके से हम दोनों साइड से इन पूड़ियों को गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। सी पूड़ियाँ कितनी अच्छी और करारी बनके तैयार हुई हैं और फूली फूली भी हैं। अब इन पूड़ियों के साथ अगर आपके पास सब्जी भी बनाने का टाइम ना हो तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चटनी, जिसको कि आप फ्रिज में एक हफ्ते रख के आराम से इंजॉय कर सकते हैं। सिंपल हरे धनिए की चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है हरा धनिया, जिसको कि साफ़ करके वॉश भी कर लिया है। और चटपटा इसको बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चार हरी मिर्च। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा हींग। हाँ, उसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। और अब बस इसमें जाएगा एक चम्मच के आसपास जीरा। एंड लास्ट में इसमें जाएगा थोड़ा सा नींबू का रस इस चटनी को खट्टा करने के लिए। और बस इन सब चीज़ों को डालने के बाद थोड़ा सा पानी डाल के आप इसकी हरे धनिए की चटनी बना सकते हैं। और इस चटनी को आप पूरा एक हफ्ते से दस दिन तक फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में रखकर और इसको इंजॉय कर सकते हैं। Moving forward to the another recipe that is homemade jeera powder. तो होममेड जीरा पाउडर बनाने के लिए मैंने एक पैन में डाला है जीरा और इसको मैं मीडियम फ्लेम पर लगातार रोस्ट कर लूँगी जब तक कि इसका कलर नहीं चेंज हो जाता है और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू नहीं आने लग जाती है। तो जीरे को मैंने भून लिया है, इसका कलर भी चेंज हो गया था और ये कम्प्लीटली ठंडा भी हो गया है। अब इसका बस मिक्सी में मैं बना लूँगी पाउडर और वो पाउडर को ठंडा करके एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर दूँगी। आप चाहें तो इसको रायते में और चाहें तो सब्जी में भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब बना लेते हैं सूखा धनिया पाउडर यानी कि coriander powder. तो बस मार्केट से मैं एक बड़ा पैकेट ले आई थी coriander का। ये जो साबुत सीड्स आपको दिख रही हैं और इनको मैं मिक्सी में ब्लेंड कर लूँगी और हमारा coriander powder बनके हो जाएगा तैयार। इनको आपको रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है एज लाइक जीरा पाउडर। बस मिक्सी में भी इसको थोड़ा सा कोर्स पीस लिया है और जब ये ठंडा हो गया था इसको भी मैंने एक एयर टाइट कंटेनर में स्टोर कर दिया है। इसको भी आप अपनी सब्जी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। मैंने अपनी प्रीवियस जो Indian meal planning वाली वीडियो है उसमें बटर मिल्क मसाला और गरम मसाला भी घर का बनाया हुआ बताया है। आप उस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। नॉट ओनली द मसाला, उस पुरानी वीडियो में मैंने और भी काफ़ी कुछ बताया, जैसे घी बनाना, ग्रीन वेजीज को स्टोर करना, कुछ और मैंने आपको वेजीज भी उसमें बताई हैं, तो आप उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा।
चलिए अब बना लेते हैं घर का बना हुआ दही। तो घर का दही बनाने के लिए मैंने एक पैन में लिया है मिल्क। इसको मैं प्रॉपरली बॉईल कर लूँगी। एज you can see मैं इस मिल्क को हाई फ्लेम पर बॉईल कर ले रही हूँ। बॉईल लेने के बाद मिल्क को ट्रांसफ़र कर दिया है इंस्टेंट पॉट में और अब मैं इसको इतना ठंडा कर लूँगी कि जब मैं इसको फिंगर से टच करूँगी तो मेरी फिंगर इसकी गर्माहट को टॉलरेट कर सकती है। तो बस दूध को ठंडा होने के बाद मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ देसी नेचुरल दही, ये आपको इंडियन स्टोर पर मिल जाएगा। इसकी मैं इसमें डाल दूँगी दो चम्मच दही और दही डालने के बाद इसको मैं कर दूँगी मिक्स। इंस्टेंट पॉट को मैंने एट आवर्स के लिए लगा दिया है और इसकी जो ऊपर नोब होती है उसको कर दिया है वेंटिंग पर और इसको मैंने yogurt मोड पे लगाया है। अब मैं आपको सुबह इसका प्रॉपर रिजल्ट दिखाऊंगी। बस इसको आठ घंटे हो गए थे, मैंने इसको आईपी में से निकाल लिया है एंड you can see दही काफ़ी थिक जमा है। सी ये कितना थिक जमा है, मैं आपको स्पून से भी इसको दिखा दे रही हूँ। Now the last recipe is dates dry fruits laddoo, जो कि विंटर्स में बहुत अच्छी है वेजिटेरियन के लिए, क्योंकि इससे हमारी बॉडी वार्म रहती है। तो मैंने पैन लिया है, उसमें डाला है थोड़ा सा घी, तीन चार चम्मच समझ लीजिएगा, और इसमें मैं डाल रही हूँ तीन से चार चम्मच पॉपी सीड। और आप चाहें तो पॉपी सीड की जगह जो सेसमे सीड्स होते हैं ना, जिनको तिल बोला जाता है, वाइट तिल, वो भी ले सकते हैं। अब मैं इसको मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए इन पॉपी सीड को भून लूँगी। तो पॉपी सीड तो भुन गए हैं, इनका कलर भी चेंज आ गया है, खुशबू भी अच्छी आ रही है। अब मैंने यहाँ पे लिया है एक कप बादाम, एक कप अखरोट और आधा कप काजू। और कुछ dry fruits को तो मैंने हाथ से चॉप कर लिया था और कुछ का मैंने मिक्सी में कोर्स सा पाउडर बना लिया है। तो अब बस मैं इस पॉपी सीड के साथ इनको भी अच्छे से मिक्स कर दूंगी। एज सच आपको भूनना नहीं है, बस इनको आपको अच्छे से पॉपी सीड और घी के साथ मिक्स करना है। बस dry fruits को अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे तीन कप के आसपास जो डेट्स होते हैं ना, वो लिए हैं। ये आपको कॉस्को में मिल जाएंगे, इनमें ना सीड नहीं होते हैं। तो इनको मैंने क्या किया था, छोटे छोटे पीसेस में करके और मिक्सी में इनका इस तरीके का पेस्ट बना लिया था। तो ये ना एक साथ आप इनको ब्लेंड ना करें मिक्सी में, इनको आप बैचेस में ब्लेंड करें क्योंकि ये एक साथ ब्लेंड नहीं होंगे। तो मैंने इन सबको तीन से चार बार में मिक्सी में इस तरीके का पेस्ट बना लिया है। अब हम बस इसको भी इन dry fruits के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। प्रॉपर सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने एक प्लेट में ऐसे ट्रांसफ़र कर लिया था। और जब ये हल्की सी वार्म थी, बहुत ज़्यादा आपको ठंडी नहीं करनी है, तब आप इनकी अपने मनपसंद के laddoo बना सकते हैं, चाहे छोटे चाहे बड़े। देखिए मेरा एक laddoo बनके तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी भी बना सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से यहाँ पर और भी laddoo बना के तैयार कर लूँगी। और बस आप एक laddoo अपना भी खाइएगा, बच्चों को भी खिलाइएगा। This is full of energy. तो laddoo बन के सारे यहाँ पे तैयार हो गए हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही।
और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Your subscription means a lot to me. Thank you.